देश में पेट्रोल, डीजल, गैस की वृद्धि होने से मजदूर से लेकर किसानों तक वृद्धि का मार झेलना पड़ रहा है। वृद्धि के खिलाफ वाडी में शिवसेना ने शनिवार को दोपहर तीन बजे एमआईडीसी टी पॉइंट पर नारे निदर्शन आंदोलन किया। मोदी व शाह सरकार के खिलाफ शिव सैनिकों ने जमकर नारेबाजी की। आंदोलन के पहले एमआईडीसी टी पॉइंट पर जाम लगा था। जाम में फंसे एक एंबुलेंस को आंदोलनकर्ताओं ने निकालकर सामाजिकता का परिचय दिया। बाद में आंदोलन को शुरू किया। पेट्रोल, डीजल, गैस की कीमतों ने आसमान छू लिया है। भारतीय जनता पार्टी सरकार के राज में दाम कम होने के बजाय बढ़ रहे हैं। किसानों को आंदोलन करने की नौबत आ रही है। ऐसे सरकार को अब लोग ही सबक सिखाएंगे। यह बात शिवसेना के हिंगना सह संपर्क प्रमुख दिवाकर पाटने ने आंदोलन के दौरान कही। मोदी सरकार के गलत नियोजन के कारण ही महंगाई बढ़ रही है। महंगाई कम करने के लिए यह आंदोलन है। महंगाई कम नहीं हुई तो चक्का जाम करने की चेतावनी शहर प्रमुख मधु मानके पाटिल व तालुका प्रमुख संजय अनासने ने दी। आंदोलन शांतिपूर्वक किया गया। वाडी पुलिस ने भी तगड़ा बंदोबस्त रखा। nagpur तालुका प्रमुख संजय अनासने, वाडी शहर प्रमुख मधु मानके पाटिल, रुपेश झाड़े के नेतृत्व में किए आंदोलन में सह संपर्क प्रमुख दिवाकर पाटने, संतोष केचे, रुपेश झाड़े, दामोदर जोध, विलास भोंगवे, भाऊराव रेवतकर, बाळू इंगळकर, मंगेश सोरबगार, सौरभ घडीनकर, राम कावे, शैलेश माटुरकर, अजय देशमुख, चेतन बड़गे, उमेश महाजन, प्रज्वल अतकरी, शिवम राजे, गुलशन शेंडे, सतपाल सिंह राजपूत, सचिन पाटिल, यश पाटिल, चंद्रकांत येवले, विनय वड़े, गौरव उगले, तुषार पारदी, आशीष मोरे ने हिस्सा लिया। वाडी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट, INBCN NEWS nagpur.